सब्सक्राइब करें हमारा यूटूब चैनल बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें जिससे आगे आने वाले सभी यूटूब अपडेट्स, वीडियोज, नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें नमस्कार, Current Affairs Education के Quick To The Point कारेक्रफ में आपका स्वागत हैं, आज हम चर्चा करेंगे हरीकेंट्स शेली, सबसे पहले हरीकेंट्स शेली चर्चा में क्यों हैं? हरीकेंट्स शेली, अमेरिकी मेक्सिको की खाड़ी तटके करीब धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, जिससे एतिहासिक बाड़ का खत्रा पेदा हो गया हैं संबंदित चानकारी, बारिश और तूफानी हवाओं के तट नस्दिक पहुँचने के साथ ही चार राज्यों की लोगों से समुद्र तट से दूर जाने का आग्रह किया गया है नेशनल हरीकेन सेंटर NHC के अनुसार हरीकेन अलबामा, फ्लोरिडा और मिसिसिपी के तटो पर बड़े पेमाने पर बाड़ और तूफान के साथ बारिश आने की आशंका है इसकी सुस्त गती के कारण इसकी तुलनाम 2017 के तुफान हारवे से की जा रही है जिसके कारण हुस्टन शेत्र में कई दिनों भारी बारिश और बड़ी शती हुई थी तुफान शेली से 2 बिलियन डोलर से 3 बिलियन डोलर तक नुकसान पहुँचने की उम्मीद है हरीकेन अट्लांटिक महासागर के पश्चिमी तट पर आने वाले उष्णकटिबंदी चक्रवातों को हरीकेन के नाम से जाना जाता है उश्नकटिबंदी चक्रवात आक्रामक तुफान होते हैं, जिनकी उत्पत्ति उश्नकटिबंदी शेत्रों के महासागरों पर होती हैं, जिसके बाद ये तटी शेत्रों की और गतिमान होते हैं, ये चक्रवात आक्रामक पौणों के कारण व्रहद इस्तर पर विनाश, अत्य चीन सागर में टाइफून और पस्टिमी अस्ट्रेलिया में विली-विली कहा जाता हैं